दोस्तों, राजनीति में एक मशहूर कहावत है कि राजनीति में कोई भी व्यक्ति किसी व्यक्ति का जो है परमानेंट दोस्त और दुश्मन नहीं होता है और ऐसा ही वाकया दोस्तों हो गया है भीम आर्मी चीफ सह नगीना लोकसभा के सांसद चंद्रशेखर आजाद और पूर्णिया लोकसभा सीट से जीते पप्पू यादव के बीच में। आपको पता होगा दोस्तों कि किस तरीके से चंद्रशेखर आजाद ने पप्पू यादव को जो है पूर्णिया लोकसभा सीट पर समर्थन किया था और पूरे आज़ाद समाज पार्टी और भीम आर्मी के जितने सारे समर्थक थे उनके लिए पूर्णिया लोकसभा सीट पर पप्पू यादव के लिए जो है वोट करने की अपील करी थी। लेकिन देखिए, पूर्णिया की पूर्णिया जो लोकसभा सीट और पूर्णिया लोकसभा सीट का जो रुपौली विधानसभा सीट है, आपको बता दूँ कि रुपौली विधानसभा सीट पर जो है उपचुनाव होने वाले हैं और उपचुनाव में आपको बता दूँ कि चंद्रशेखर आजाद और पप्पू यादव जो है एक दूसरे के प्रतिद्वंदी जो है बन गए हैं। और वो कैसे दोस्तों एक दूसरे के प्रतिद्वंदी बन गए हैं, आपको पूरी की पूरी बात आपको विस्तार से बताऊँ उससे पहले नए दर्शकों को अपना परिचय दे दे देता हूँ। नमस्कार, मैं नरेंद्र बसंत हूँ और आप Jantantra Khabar देख रहे हैं। देखिए दोस्तों, चाहे पप्पू यादव हों या फिर चंद्रशेखर आजाद हों, भले ही ये दोनों एक साथ जो है राजनीति में एक मंच पर देखे गए हैं, एक दूसरे को समर्थन करते हुए देखे गए हैं, लेकिन सो दोस्तों सच्चाई तो यह है कि पप्पू यादव और चंद्रशेखर आजाद के जो विचारधारा है इसमें काफ़ी आसमान ज़मीन का फर्क है। और दोस्तों अगर थोड़ा सा अगर आपको एग्जाम्पल को दूं तो आप समझ जाइएगा, क्योंकि देखिए जब नगीना लोकसभा सीट से चंद्रशेखर आजाद चुनावी मैदान में उतरे थे तो आपने देखा होगा दोस्तों तमाम जो है जाति धर्म से ऊपर उठकर चंद्रशेखर आजाद ने वोट जो है मांगा। वो जो है वोट मांगने के लिए आपको बता दूं कि जो मुसलमानों की टोपी होती है उस टोपी को नहीं पहना, जो आपको बता दूं मुसलमानों का जो तमाम जो धर्म होता है, जो तमाम हिंदुओं का धर्म होता है, टीका लगाना, ये सब जो है चंद्रशेखर आजाद ने नहीं किया। नहीं चाहे मुसलमानों का कोई जो है ट्रेडिशनल कोई रिचुअल परंपरा हो रही हो या फिर हिंदुओं की कोई परंपरा रही हो, उसको जो है चंद्रशेखर आजाद जो है नहीं माने और सीधे तौर पर अपने विचारधारा पर चंद्रशेखर आजाद जी टिके रहे। और चंद्रशेखर आजाद का एक ही विचारधारा था कि अगर वो जीतते हैं तो पूरे बहुजन समाज का जो है जितने सारे लोग हैं उनका विकास होगा, नगीना की जनता का विकास होगा। और चंद्रशेखर आजाद जिस तरीके से काम करने के लिए जाने जाते हैं, जिस तरीके से चंद्रशेखर आजाद ने अपना कद बढ़ाया और जिस तरीके से दोस्तों चंद्रशेखर आजाद मुसलमानों के लिए काम किया, दलितों के लिए काम किया, ये मेहनत चंद्रशेखर आजाद को रंग लाई। और चंद्रशेखर आजाद दोस्तों आपको बता दूं कि वोट मांगने के लिए कभी जो है तिलक नहीं लगाया, कभी जो है हिंदुओं के जो पर्व त्यौहार होता है उन उनके जरिए जो है वो वोट जो है नहीं मांगा। और यही बात दोस्तों मुसलमानों पर बैठता है, मुस्लिमों के लिए चंद्रशेखर आज़ाद ने उनको टोपी पहनकर जो है वोट नहीं मांगा, बल्कि चंद्रशेखर आज़ाद का जो जेन्युइन मुद्दा था उन मुद्दों को लेकर जो है नीला गमछा पहनकर जो है वोट मांगने का काम किया। और दोस्तों चंद्रशेखर आज़ाद को जन समर्थन भी जमकर मिला और आज चंद्रशेखर आज़ाद देश की सबसे बड़ी पंचायत में है। अगर दोस्तों दूसरी तरफ बात करें पप्पू यादव की, तो पप्पू यादव दोस्तों आपने देखा होगा कि जब चुनावी मैदान में उतरे थे तब चुनाव जीतने के बाद आप उनके रवैयों को देखेंगे तब दोस्तों बड़ा माला जो है टीका, जितने सारे हिंदू धर्म की जो बाह्य आडंबर होते हैं, पप्पू यादव जो है उसमें घिरे हुए दिखे। और तमाम जो है आपको बता दूं कि जो हिंदुओं की परंपरा है उसमें जो है काफ़ी उलझे हुए पप्पू यादव दिखे। तो आप समझ सकते हैं कि पप्पू यादव भले ही जय भीम बोलते हैं, लेकिन अगर अम्बेडकरवादी की बात करें तो 100% अम्बेडकरवादी जो है चंद्रशेखर आज़ाद हैं। पप्पू यादव दोस्तों भले ही सदन में जो है संसद में शपथ लेने के दौरान जय भीम बोले हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि जय भीम, जय भारत, जय संविधान, जय मंडल, जय जोहार बोलने का कोई काम किया तो इकलौता व्यक्ति जो है चंद्रशेखर आज़ाद जी ये थे। तो आपको बता दूं कि पप्पू यादव जो है एक तरीके से आप कह सकते हैं कि भले ही जय भीम बोलते हैं, लेकिन जिस तरीके से ये काम करते हैं, जिस तरीके से इनकी विचारधारा है और जिस तरीके से ये, ये गले में हार, माला, टीका, पूजा पाठ करते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि चंद्रशेखर आज़ाद के जगह पर और उनके बराबर में कभी भी जो है पप्पू यादव नहीं आ सकते हैं। वैसे दोस्तों बहुत सारे न्यूज़ चैनल ये दिखा रहे हैं कि पप्पू यादव जो है चंद्रशेखर आज़ाद के अच्छे दोस्त हैं, लेकिन आपको बता दूं दोस्तों दोस्त तो हैं, लेकिन अगर विचारधारा की बात करें तो चंद्रशेखर आज़ाद की विचारधारा और पप्पू यादव की विचारधारा में आसमान ज़मीन का फर्क है, जिसका चुनाव के आपने प्रचार में देखा होगा, चुनाव के नतीजों के आने के बाद देखा होगा होगा। लेकिन आपको बता दूं दोस्तों कि बड़ा खेला जो है उपचुनाव जो पूर्णिया जिला का रुपौली है वहां पर ऐसे होने वाला है कि देखिए जो पूर्णिया के रुपौली विधानसभा सीट है, उस विधानसभा सीट से विधायक थी बीमा भारती, और वो जो है आपको बता दूं कि लोकसभा सीट का जो है चुनाव लड़ने की ऐलान किया और लड़ी भी, और वो लड़ने से पहले विधायकी जो पद था उसे इस्तीफा दे दिया। और इस्तीफा देने के बाद आपको बता दूं कि वो तो जीती ही नहीं, लेकिन पप्पू यादव निर्दलीय चुनाव वहां से निकल गए। अब जो है उस रुपौली विधानसभा सीट पर आपको बता दूं कि 10 जुलाई को मतदान होने वाले हैं और ऐसे में मतदान से पहले जो है बीमा भारती जो है आरजेडी की जो बीमा भारती है वो पप्पू यादव से मुलाकात की है और पप्पू यादव से मुलाकात करके उनको रुपौली विधानसभा के जो उपचुनाव होने वाले हैं उस पर जो है उनसे समर्थन मांगी है। तो आप समझिए कि जो पप्पू यादव हैं वो भले ही निर्दलीय चुनाव जीत गए हों, लेकिन वो खुद को जो है अपने को कांग्रेसी नेता बतलाते हैं और कांग्रेस जो है महागठबंधन का एक अहम जो है दल है। तो आप समझ सकते हैं कि रुपौली जो उप जो उप विधानसभा का चुनाव होने वाला है उस सीट पर जो है बीमा भारती को जो पप्पू यादव हैं वो समर्थन कर सकते हैं। और ऐसी दोस्तों तमाम जो है सोशल मीडिया पर खबरें चल रही है और खुद पप्पू यादव ने भी इसमें सहमति दिखाई है। दूसरी तरफ आपको बता दूं कि अगर पप्पू यादव बीमा भारती का समर्थन करते हैं तो सीधे तौर पर आपको बता दूं कि विरोध जो है चंद्रशेखर आज़ाद का होगा, क्योंकि आपको बता दूं कि चंद्रशेखर आज़ाद की जो पार्टी है आज़ाद समाज पार्टी, वो भी जो है पूर्णिया जिले की जो रुपौली विधानसभा की सीट है वहां से विधायक अपना जो कैंडिडेट है उनको उतारी है, जिनका नाम जो है रवि रोशन है। और रवि रोशन दमखम के साथ दोस्तों आपको बता दूं कि प्रचार प्रसार करने में जो है लगे हुए हैं। और ऐसे में दोस्तों पप्पू यादव अगर समर्थन करते हैं बीमा भारती को तो कहीं ना कहीं चंद्रशेखर आज़ाद के साथ पप्पू यादव जो है गद्दारी करने का काम करेंगे, उनके साथ धोखा देने का काम करेंगे, क्योंकि पप्पू यादव को जिस तरीके से चंद्रशेखर आज़ाद ने दोस्तों समर्थन किया था और पूरे दमखम के साथ दोस्तों पूर्णिया लोकसभा सीट पर चंद्रशेखर आज़ाद के समर्थन से जो है पप्पू यादव का अच्छा खासा वोट मिला और जो पप्पू यादव हैं वो सदन में चले गए। लेकिन आज देखिए जब उपचुनाव हो रहा है पूर्णिया जिले के जो रुपौली विधानसभा सीट है और ऐसे में बीमा भारती को समर्थन करने के बाद पप्पू यादव को कही कही जा रही है, तो कहीं ना कहीं दोस्तों आज़ाद समाज पार्टी के खिलाफ में बात होगी और चंद्रशेखर आज़ाद का ये विरोध में बात होगी। क्योंकि आपको बता दूं कि रवि रोशन जो है, आपको बता दूं कि खड़े हैं और ये इनका जो है चार नंबर पर कितने चुनाव चिन्ह है। इसके अलावा आपको बता दूं कि आरजेडी से बीमा भारती खड़ी हैं, इसके अलावा जेडीयू से कलाधर प्रसाद मंडल हैं। कुल मिला जुला कर अगर दोस्तों हम बात करें तो कुल चौदह कैंडिडेट के बीच में ये फाइट हो रही है और दोस्तों ये लड़ाई जो है काफ़ी दिलचस्प होती जा रही है। लेकिन दोस्तों सोचने वाली बात यह है कि जो चंद्रशेखर आज़ाद पूर्णिया लोकसभा सीट पर चंद्र जो पप्पू यादव है उनका समर्थन किए, लेकिन आज देखिए खुद जो है पप्पू यादव जो है बीमा भारती के समर्थन में दिख रहे हैं। वो कांग्रेसी हैं, वो कांग्रेस जो है महागठबंधन का दल है, तो नैतिक जिम्मेदारी जो पप्पू यादव की जो है बनती है वो जो है महागठबंधन के समर्थन में ही बनती है। ऐसे में जो है दोस्तों पप्पू यादव महागठबंधन के समर्थन कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं चंद्रशेखर आज़ाद का एक तरीके से विरोध हो रहा है। और जो रवि रोशन आज़ाद समाज पार्टी से खड़े हैं वहाँ पर दोस्तों भी दमखम के साथ मैदान में उतरे हुए हैं और उनके भी जीतने का दोस्तों चांस ज़्यादा है। लेकिन पप्पू यादव के बारे में आपको बता दूं कि पप्पू यादव जिस तरीके से बीमा भारती के पक्ष में दिख रहे हैं दोस्तों, कहीं ना कहीं चंद्रशेखर आज़ाद के खिलाफ में ये बहुत बड़ी साजिश हो रही है। और एक तरीके से कह सकते हैं कि अगर पप्पू यादव अगर चुनाव से पहले अगर बीमा भारती को खुले मंचों से अगर समर्थन कर देते हैं तो निश्चित तौर पर आप समझ लीजिए कि पप्पू यादव और चंद्रशेखर आज़ाद, जो चंद्रशेखर आज़ाद है पप्पू यादव को तो जो है तहजीब देते हैं और उनको जो है रिस्पेक्ट करके उनके लिए आपको बता दूं वोट मांगने की अपील की है। लेकिन अब देखिए जब आज़ाद समाज पार्टी खुद जो है रुपौली जो है उपचुनाव पर खड़ी है, प्रत्याशी अपना उतार दिए और ऐसे में पप्पू यादव जो है उन्हीं के विरोध में अगर बीमा भारती को सपोर्ट करते हैं तो निश्चित तौर पर आप मान कर चलिए कि पप्पू यादव अम्बेडकरवादी नहीं हो सकते हैं। इसलिए दोस्तों शुरुआती दौर में हमने आपको कहा कि राजनीति में कोई परमानेंट दोस्त और दुश्मन नहीं बनता है। तो इसके अलावा आपको बता दूं कि देखिए, चाहे पूर्णिया जो जिला है पूर्णिया का रुपौली विधानसभा सीट हो, बक्सर जो विधान लोकसभा क्षेत्र की जो रामगढ़ विधानसभा की सीट हो, इसके अलावा आपको बता दूं कि तरारी विधानसभा सीट जो भोजपुर जिला की है, गया की जो जहानाबाद लोकसभा सीट है, इन तमाम जो है लोकसभा जो विधानसभा की सीट, लोकसभा क्षेत्रों की ये जो सीटें हैं, इन सीटों पर आपको बता दूं कि विधानसभा के उपचुनाव होने वाले हैं और उपचुनाव में तमाम जो है आज़ाद समाज पार्टी के प्रत्याशी खड़े हैं। लेकिन दोस्तों जो रुपौली विधानसभा की सीट है, आपको इसलिए इस वीडियो में जिक्र किया क्योंकि पप्पू यादव आज़ाद समाज पार्टी के खिलाफ में दोस्तों प्रचार प्रसार जो है करते हुए दिखने वाले हैं, क्योंकि जिस तरीके से बीमा भारती और जो पप्पू यादव के बीच में मुलाकात हुई है, इस मुलाकात से यही स्पष्ट हुआ है कि देखिए रुपौली विधानसभा सीट पर पप्पू यादव जो है आरजेडी को समर्थन करेंगे और वो उन्हीं को वोट करने की अपील करेंगे। तो ऐसे में दोस्तों चंद्रशेखर आज़ाद को लोकसभा में समर्थन करना पप्पू यादव को कहीं ना कहीं आपको बता दूं कि चंद्रशेखर आज़ाद के लिए काफ़ी नुकसान फ़ायदेमंद तो हुआ पप्पू यादव के लिए, लेकिन चंद्रशेखर आज़ाद जो समर्थन कर दिए, लेकिन उपचुनाव में खुद जो है पप्पू यादव उनके खिलाफ में अगर प्रचार प्रसार करते हैं तो निश्चित तौर पर आप समझ लीजिए कि आज़ाद समाज पार्टी को काफ़ी जो है मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि पप्पू यादव का पूर्णिया क्षेत्र में, पूर्णिया लोकसभा सीट क्षेत्र में जो है, पूर्णिया जो लोकसभा क्षेत्र एक बहुत बड़ा जनाधार है और ऐसे में पप्पू यादव खुले मंचों से अगर आरजेडी का समर्थन करेंगे तो चंद्रशेखर आज़ाद के खिलाफ में समझा जाएगा। तो दोस्तों आप समझ लीजिए कि पप्पू यादव या फिर चंद्रशेखर आज़ाद, ये भले ही राजनीतिक रूप से आपको एक जगह देखते दिखने को मिलते होंगे, कभी चंद्रशेखर आज़ाद पप्पू यादव के समर्थन में बोल देते हैं, कभी पप्पू यादव जो है चंद्रशेखर आज़ाद के समर्थन में बोल देते होंगे, लेकिन दोस्तों सच तो ये है कि चंद्रशेखर आज़ाद की कभी बराबरी पप्पू यादव नहीं कर सकते हैं, क्योंकि चंद्रशेखर आज़ाद 100% देसी अम्बेडकरवादी हैं, जबकि जो पप्पू यादव हैं आपको बता दूं कि वो नकली अम्बेडकरवादी हैं, क्योंकि चंद्रशेखर आज़ाद कितने सच्चे अम्बेडकरवादी हैं उनके भाषणों में दिखता है, वो जो काम करते हैं उन कामों में दिखता है, और पप्पू यादव कितने मनुवादी हैं वो उनके जो है रहन सहन और जो पूजा पाठ अर्चना प्रार्थना में है दोस्तों वो देखने को मिलता है। तो दोस्तों रुपौली जो विधानसभा सीट है वहाँ पर काफ़ी लड़ाई दिलचस्प हो गई है। 10 जुलाई को मतदान होना है और 13 जुलाई को जो है रिजल्ट आने वाले हैं, लेकिन मतदान से पहले जिस तरीके से दोस्तों ये राजनीति में खेल हो रही है इसको आप कैसे देखते हैं कमेंट कर दीजिए। वीडियो Jantantra Khabar यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिए।